आप टाइटल पढ़कर मेरे चैनल पर आई चुके हैं उसके लिए मैं आपका दिल से थैंक्यू करती हूं आप मेरे चैनल को इतना प्यार देते हैं स्कूर्ट देते हैं जो भी वीडियो अप्लोड करती हूं तुरंत उसे देखते हैं और अपना फीड़बेक में इसा शेयर क करते हैं उससे मुझे बहुत ही जदा खुशी मिलती है मैं आप सभी का दिल से थैंक्यू करती हूं अगर आपके बाल बहुत ही जदा सफेद हो चुके हैं तो सफेद बालों को आपने कैसे कवर करना है आज मैंने अपनी ममी के बालों पर इस नेमडी को लगा कर दिखाया है क्योंकि बहुत सारे वीवर्स के ये comment होते है कि आप वाइट हैर्स पर इसे apply करके दिखाएं तो मैंने अपने बालों पर भी इसे apply किया है अब ममी के बालों पर इसको live result दिखाने के लिए apply किया है आप इसे एपलाई करके दिखिएगे आपके बालों में बहुत इच्छी शाइन आएगी डाक ब्राउन कलर आपके बालों पर आएगा आप देख सकते हैं कि मेरे बाल बिल्कुल डाक ब्राउन कलर के नजर आ रहे हैं आपको जैसे डाक चोकलेट होती है बिल्कुल वैसे बाल आपको नजर आने वाले हैं इसी आपके बालों में बहुत इच्छी शाहिन आएगी आप मेरे बालों में वॉलियम देख सकते हैं कि आपके बालों में वॉलियम भी बहुत ही अच्छा आएगा आपके बाल बहुत ही में पतले शार्ट सेबाट करना स्टार्ट गों के इस प्रीके से काले से अध्यानों की अब आपके बालों अगर यह जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वह भी जब से खतम हो जाएंगी को यह मार्केट वाली जांने पर नहीं पढ़ने वाली आपके बालों से सारे प्रोब्लम इसको लगाने के बाद दूर होने वाली है तो मैं 100% आपको यह बोलती हूं कि यह 100% नैचरल है आप इसे बेप फिकर होकर हर उमर का व्यत्ति इसे यूज कर सकते हैं आपको यह डाउट बिल्कुल भी नहीं लेके आना है अपने मन में किसको लगाने के बाद हमारे बालों पर कलर आएगा जर नहीं तो गाइस ऐसा कुछ भी नहीं है आप इसे एक बाल लगा के देखिए आपके बालों पर बहुत ही चक कलर आएगा आपको कोई भी काम करना है आप जब भी कोई भी फिस पैक जब फिर हेयर पैक लगाते हो अपने च जल्द भी बहुत ही अच्छा मिलेगा और साथे साथ वो रेमेडी जो हमने तयार की है वो आपके बालों पर भी बहुत ही च्छा काम करेगी अब सबसे पहले आपको लेनी है लोहे की कडाही लोहे का पैन ले ले लिजिए इसमें एक गिलास एड़ कीजिए पीने वाला पानी नेक्स्ट आपको इसमें एड़ करना है एक चमज भरकर आमला पाउडर आमला पाउडर डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए दूसरी चीज जो हम इसमें एड़ करने वाले हैं वो है जी रीठा पाउडर रीठा पाउडर आपको बहुत यासानी से पंसारी की चाइन देता है और साथ जो ग्रेय हेर्स हो रहे हैं उन्हें धीरे धीरे डाक ब्राउने करता है लास्टी इसो हम तीसरी इसमें एड़ करने वाले हैं वह है जी हीना जानी की मेहधी पाउडर आपको 2-3 चमच मेहधी इसमें एड़ करनी है और इस सारी पूर्सेस को करते यह कमेंट पर रही हूं मेरी वीडियो पर भर भर के आ रहे हैं कि दी आपकी स्माइल बहुत ही प्यारी है आप इसी तरह स्माइल करते रहे हैं आपके चेहरे की जो स्माइल है वो बहुत ही देखने में हमें अच्छी रखती है हमारे दिल को एक अलग सा स्कून मिलता है तो लगा रहे हूं उसे यह सोच कर लगा जए कि आपको सब walkhouse कशान काया मिले वाला उसे आपके ważne कर बहुत इपको होगत इसान करना हैं कर भी चेशैंआ को सब्सक्राइट कर आपके सब्सक्राइबे जिए वीडियों केसे तंग है तो आपको रिजल्ट भी उसका आगाद हो रही मिलता है तो इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पहले फुल वोच कीजिएगा उसके बाद ही इससे तयार करें और अपने बालों पर अपलाई करें जिनके बालों पर मैं आपके साथ लाइव इर्जल्ट शियर करने वाली हूँ आप देख सकते हैं कि इनके बाल काफी हद तक वाइट हो चुके हैं जब भी आपको इस पैक को अपने बालों पर अपलाई करना है उससे पहले आपको शेंपू के हल्प से अच्छी तरह से वालों को वाश कर लेना है और वाश करने के बाद ही आपको इस पैक को अपने बालों पर अपलाई कर लेना है इस तरह से आप हाथों से जाफिर ब्रश की हल्प से बालों पर अच्छी तरह से अपलाई कर लीजिए और दो घंटे के लिए आपको इसे ऐसे ही रहने देना है और दो गंटे के बाद आपको नॉर्मल पानी से पने बालों को वाश करना है शैंपू यूज नहीं करना है जब आपके बाद ब्राइ हो जाए तो आपको ऑईलिंग कर लेनी है और नेक्स्ट मॉर्निंग आपको शैंपू और कंडिशनर दोनों ही पर चुके हैं अगर वीडियो पसंद आयो तो इस वीडियो को लाइक शेर जरूर कीजिए गा आज की वीडियो आपके लिए बहुत स्पूर ऑगी आप इसे मना कर जूर्शर थरौ आप कीजिएगा है कोई वी कोश्चन है से लिखिक तो आप नीचे कमेंट पोक्स में मुझे कमेंट करकर पूछ सकते हैं मैं उसको reply आपको जुरूर दूँगी तो guys मिलते हैं मेरी नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक आप अपना खयार रखिएगा thanks for watching, take care, bye bye be happy, be positive, हमेशा खुश रहिएगा और मुझे भी अपनी दूआउ में हमेशा याद रखिएगा